नमस्कार दोस्तों, मैथमेटिक्स के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन में आप सभी को welcome करते हैं। आज फिर से हम कुछ आपके लिए गणित का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं और उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कैसे आसान ट्रिक से सॉल्व करेंगे आज की इस वीडियो में हम ज़बरदस्त तरीके से चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि आज का सेक्शन में किस प्रकार से क्वेश्चन रखे गए। क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पर, यदि किसी धन को ए और बी में इस प्रकार बांटा जाए कि ए के हिस्से का तिगुना बी के हिस्से के दोगुने के बराबर हो, तो ए का हिस्से पूरे धन का कौन सा भाग होगा, इसमें कौन सा भाग होगा, यही आपसे पूछा जा रहा है। तो कैसे बनाएंगे सो दोस्तों देखिए, सबसे पहले ए बी है, यहाँ ए लिखेंगे और यहाँ पर हम बी लिख देंगे। कहा जा रहा है कि एक हिस्से को दोगुना, इसको क्या कर दीजिए, दोगुना कर दीजिए। बी के हिस्से को क्या कर दीजिए, बी के हिस्से, ए के हिस्से का दो तिगुना, ए के हिस्से को क्या करने के लिए कहा जाए, तिगुना, यानी कि तीन से इसको गुना कीजिए, और बी के हिस्से को दोगुना, इसको दो से गुना कीजिए। जब ऐसा कर रहा है तो क्या हो जा रहा है, बराबर, यानी कि आपस में क्या है, बराबर। तो पूछा जा रहा है ए का हिस्सा पूरे धन का कौन सा भाग होगा। अब यहाँ पर बराबर है, अब आपको पता है बराबर को पलटने पर अनुपात बनता है, बराबर को पलट देंगे तो अनुपात बने, यानी कि दो कहाँ यहाँ आ जाएगा और तीन आ जाएगा यहाँ, यानी एक अनुपात एक, ए का वैल्यू दो और बी का वैल्यू कितना, तीन। अब हिस्सा पूछा जा रहा तो ए का पार्ट पूछा जा रहा, तो ए का पार्ट निकालने के लिए कह लिए थे ए का जो वैल्यू होगा उसको ऊपर लिखेंगे और दोनों को जोड़कर नीचे लिखेंगे। यही क्या हो गया, पार्ट हो गया, यही हो गया भाग, यही आपका क्या है दोस्तों, यही आपका सही आंसर, यानी कि दो बटा पाँच ऑप्शंस नंबर एक आपका मैच हो गया, यही आपका सही आंसर है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दिखाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है स्क्रीन पर समझते चलिएगा, ये सब सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लिखा गया यदि किसी विद्यालय में शिक्षकों तथा विद्यार्थियों का अनुपात एक अनुपात पच्चीस है, यदि छत्तीस और विद्यार्थी आ जाता आ जाते हैं तो अनुपात एक अनुपात अट्ठाईस हो जाता है। विद्यालय में कुल कितने शिक्षक हैं, नंबर ऑफ टीचर्स के बारे में पूछा जा रहा है। तो कैसे बनाएंगे सो देखिएगा, यहाँ पर लिखा है दोस्तों एक अनुपात कितना है पच्चीस, एक अनुपात कितना है पच्चीस।
अब एक अनुपात पच्चीस लिखा हुआ है, उसके बाद और एक अनुपात दिया गया है एक अनुपात अट्ठाईस। यह कब का है, यह कब का है? यह क्या है, किसी विद्यालय में शिक्षकों और विद्यार्थियों के अनुपात, यानी कि एक अनुपात पच्चीस जो है कोई विद्यालय में, और जैसे छत्तीस विद्यार्थी आ गए वैसे अनुपात क्या हो गया, गड़बड़ा गया, यानी अब अनुपात एक अनुपात क्या हो गया, अट्ठाईस हो गया। ये कब है, विद्यार्थी आने के बाद का। अब इन दोनों में से किसी को एक को संख्या बनाना, संख्या बनाने के लिए सिंपल सा तरीका है, दोनों तरफ एक्स को मल्टीप्लाई कर दे, या तो इसको भी कर सकते या तो इसको भी कर सकते, जो उसको चाहिए आप उसके साथ कर सकते। अब यहाँ पर अनुपात का मतलब होता है दोस्तों बट्टा, यानी कि बट्टा होता है, यानी कि यहाँ पर हम लिख सकते हैं, यहाँ पर लिख सकते हैं दोस्तों एक एक्स बटा पच्चीस एक्स, एक एक्स बटा पच्चीस एक्स। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, ऊपर वाला क्या है शिक्षक, पहले शिक्षक तो यह शिक्षक, फिर बाद में विद्यार्थी तो बाद में विद्यार्थी। अब क्या हो रहा है, छत्तीस विद्यार्थी और आ जाते हैं, छत्तीस विद्यार्थी तो नीचे क्या है विद्यार्थी, इसमें क्या करेंगे छत्तीस प्लस कर, जैसे छत्तीस विद्यार्थी आते हैं वैसे एक नया अनुपात बनता है, जो नया अनुपात क्या है एक बट्टा अट्ठाईस। अब इसको सॉल्व करेंगे आपका आंसर बन जाएगा। तो इसको क्रॉस गुना करेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों अट्ठाईस एक्स बराबर हो जाएगा पच्चीस एक्स प्लस छत्तीस। पच्चीस को इधर ले आएंगे तो कितने हो जाएंगे थ्री एक्स बराबर कितने छत्तीस। इसको काटेंगे तो बारह तिया छत्तीस, यानी एक्स बराबर कितना निकल चुका हमारा बारह निकल चुका। तो शिक्षक यानी कि टीचर, टीचर के कितना है दोस्तों, टीचर बराबर, टीचर बराबर कितना है वन एक्स, यानी वन एक्स बराबर कितने हो जाएंगे दोस्तों वन इंटू बारह बराबर बारह, यानी कि टोटल कितना है बारह शिक्षक था उस विद्यालय में। टोटल कितने शिक्षक थे बारह शिक्षक थे, यानी ऑप्शन नंबर टू हमारा क्या हो गया मैच हो गया। आइए दोस्तों कुछ और क्वेश्चन देखते हैं और आपको बेहतरीन तरीके से समझाते हैं। अगली क्वेश्चन जो है next स्क्रीन पर आ चुके हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। यहाँ पर लिखे किसी विद्यालय में लड़कों तथा लड़कियों का अनुपात तीन अनुपात दो है। यदि बीस परसेंट लड़के तथा पच्चीस परसेंट लड़कियों को स्कॉलरशिप मिलता है तो कितने प्रतिशत विद्यार्थियों को स्कॉलरशिप नहीं मिलता है, कितने प्रतिशत विद्यार्थियों को स्कॉलरशिप नहीं मिलता है, यही आपसे पूछा जा रहा। तो बहुत गजब का क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत आसान है, देखिए कैसे बनाते हैं। सबसे पहले लड़का लड़की का अनुपात कितना है, यह बॉयज हो गया और यह जो है गर्ल्स हो गया, तो तीन अनुपात दो है, तीन अनुपात कितना है दोस्तों दो है। अगर हम टोटल मान लेते हैं लड़का लड़की कितने हंड्रेड है, ये विद्यार्थी टोटल, जिसमें से कहा जा रहा है कि बीस परसेंट लड़के हैं, तो बीस परसेंट क्या है दोस्तों लड़के हैं, याद रखिएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले निकालेंगे लड़का कितना और लड़की कितना। अगर हम हंड्रेड मानते हैं हंड्रेड मानते हैं तो कुल बराबर कुल का एक ट्रिक चलता है, तीन दो कितना है पाँच, यानी अनुपात पाँच का जो वैल्यू होगा दोस्तों, पाँच का वैल्यू कितना होगा हंड्रेड, तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा बीस, तो बीस को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितने हो जाएंगे साठ, और बीस को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितने हो जाएंगे चालीस, यानी लड़का चालीस है, लड़की कितना है, सॉरी लड़का साठ है, लड़की कितने है चालीस है। अब कहा जा रहा है बीस परसेंट लड़के तथा पच्चीस परसेंट लड़कियों को स्कॉलरशिप मिलता है, तो बीस परसेंट स्कॉलरशिप मिलता है, तो यहाँ पर दो प्रकार का निकाल सकते, जो नहीं मिलता है उसको लिखिए, दोनों में से कोई भी आप बना सकते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बीस परसेंट क्या है, लड़के को मिलता है, तो इसका अगर हम बीस परसेंट निकालने जाएंगे तो साठ का बीस परसेंट कितना होगा बारह, यानी बारह लड़का को क्या हो गया नहीं मिलेगा, याद रखिएगा, ठीक है, सॉरी बाईस परसेंट तथा पच्चीस परसेंट लड़कियों स्कॉलरशिप मिलता है, यानी बारह लड़का को मिला। अब जिसमें से कहा जा रहा है लड़की कितना पच्चीस परसेंट, यानी पच्चीस परसेंट है यानी कि दस, यानी इसको जो है क्या हुआ मिला, यानी टोटल कितना मिला दोस्तों, इन दोनों को आपस में ऐड कर देंगे तो दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा बाईस, यानी कि बाईस परसेंट स्टूडेंट को क्या हुआ स्कॉलरशिप मिला। तो कितने को नहीं मिला होगा, हंड्रेड में बाईस घटा देंगे, हंड्रेड में बाईस घटा देंगे तो कितना आ जाएगा seventy eight percent, seventy eight percent को क्या होगा स्कॉलरशिप नहीं मिला, क्योंकि बाईस परसेंट ऐसे स्टूडेंट होंगे जो कि स्कॉलरशिप प्राप्त हुआ होगा, लेकिन किसे स्कॉलरशिप प्राप्त नहीं हुआ वो हमें पूछा जा रहा था। तो हंड्रेड में परसेंट में बाईस परसेंट घटा देंगे तो सेवेंटी एट परसेंट स्टूडेंट को जो है स्कॉलरशिप नहीं मिला। इस प्रकार से हमारा तीस दूसरा ऑप्शन जो है क्या हो गया मैच हो गया। आइए दोस्तों कुछ और क्वेश्चन देखते हैं और आपको इससे भी भयानक तरीके से समझाने का कोशिश करेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद लग रहे हैं दोस्तों एक बार लाइक का बटन को सभी लोग दबा दें और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन। next क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुके हैं। लिखेंगे एक लड़के से किसी संख्या को पाँच बटा सात से गुना करने के लिए कहा गया था। एक लड़का था, क्लास में बैठा था एक लड़का, उसको हम बोले कि देखिए ये एक संख्या दे रहे हैं, कोई संख्या दे रहे हैं हमको नहीं पता है, इसको क्या कीजिए सात बटा पाँच बटा सात से गुना कर दीजिए। वो बेवकूफ़ क्या किया, पाँच बटा सात से भाग करके बैठ गया। ठीक है, तो सिंपल सा बात है, गुना करता तो ज़्यादा आता, लेकिन भाग कर दिए तो क्या हो गया, कम आ गया। तो क्या हुआ कि उससे सही उत्तर से बाईस बटा पाँच क्या हो गया, अधिक आ गया। तो वो संख्या क्या थी जिसको हम गुना करने के लिए दिए थे। बहुत अच्छे क्वेश्चन दोस्तों, इस टाइप का क्वेश्चन बहुत exam में आते हैं। आइए इसको बनाते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, कि एक हम संख्या दे रहे हैं, एक संख्या मानते हैं कि हम एक एक संख्या दे रहे हैं, एक को अगर हम पाँच बटा सात से गुना करने के लिए बोलेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच बटा सात ही आएगा। ठीक है, इस चीज़ को आप सभी जानते हैं, भली भांति जानते हैं। यानी एक को अगर हम देते हैं पाँच बटा सात से गुना करने के लिए तो क्या आएगा, पाँच बटा सात। यही हमारा क्या चाहिए था, जो कि सही उत्तर होता। क्लियर। लेकिन उसने बेवकूफ़ क्या किया, एक को संख्या को क्या किया, पाँच बटा सात से भाग कर दिया। तो इसको क्या हो जाएगा, पलट जाएगा। पलट जाएगा तो कितना बन जाएगा दोस्तों, इसको अगर हम पलटेंगे तो यह हो जाएगा कितना, सात बटा पाँच। यह कितना हो जाएगा दोस्तों, उलट जाएगा, उलट जाएगा यानी कि सात बटा कितना हो जाएगा, पाँच, सात बटा पाँच, जो कि यह क्या है, गलत उत्तर। यही काम जो है वो लड़का जो है कर दिया। तो पूछा जा रहा है कि इस प्रकार से जब किया तो चौबीस बटा सात क्या हुआ, अधिक आ गया। यानी कि हम कह सकते हैं सात बटा पाँच माइनस पाँच बटा सात बराबर कितना अधिक है, चौबीस बटा पाँच। आपको बताए थे अधिक बोले चाहे कम बोले, यहाँ पर हमेशा माइनस का सहारा लीजिएगा। अब इसको कैलकुलेशन करते हैं, कैलकुलेशन करेंगे तो सात पचे कितना हो जाएगा दोस्तों, पैंतीस, नीचे कितना हो जाएगा पैंतीस, थर्टी फाइव हो जाएगा, और ऊपर में कितने हो जाएंगे सती सती उनचास और पच्चीस, फोर्टी नाइन में पच्चीस अगर चला जाता है तो कितना बचेगा दोस्तों, चौबीस। कितने बच जाएंगे, चौबीस, बराबर कितना, चौबीस बटा पाँच, बराबर कितना है, चौबीस बटा पाँच, चौबीस चौबीस कैंसिल और सात पचे पैंतीस। यानी कि यहाँ पर कह सकते हैं कि हमारा एक बटा सात बराबर कितने हो गया, एक हो गया। इस प्रकार से हम कह सकते हैं एक बराबर हमारा कितना निकल चुका, सात। यानी कि वो संख्या हम क्या था, सात था, जिसको हम बोले थे कि इसको जो है आपको गुना करना है, लेकिन उसने क्या कर दिया, इसको भाग करके रख दिया। तो इस क्वेश्चन को बहुत ही short तरीके से हमने आपको बता दी। आपको यह वीडियो कैसे लगी, लाइक का बटन को जरूर दबा के बताइएगा। आइए बढ़ते हैं अगली क्वेश्चन की ओर और आपको next क्वेश्चन दिखाते हैं। next क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुके हैं दोस्तों, जैसे कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे हैं। आइए यहाँ पर समझते हैं। लिखा गया है एक सत्तर सेंटीमीटर लंबे छड़ को दो भागों में इस प्रकार बांटा गया है कि एक भाग की लंबाई दूसरे भाग की लंबाई का दो बटा पाँच है। छोटे टुकड़े की लंबाई कितने सेंटीमीटर है, छोटा जो टुकड़ा है वो छोटा टुकड़ा का कितने सेंटीमीटर लंबा है, यही आपसे पूछा जा रहा है। सबसे आसान सा तरीका हम यहाँ पर बता दें, जो बट्टा में लिखा है ना उसको अनुपात में लिख दीजिए। दो बटा पाँच था तो दो अनुपात पाँच कर लीजिए। अब दो अनुपात पाँच यहाँ पर कर लीजिए तो दोनों को अगर हम जोड़ते हैं तो कितना आता है दोस्तों, सात। अब सात का जो वैल्यू कितना दिया गया, सत्तर सेंटीमीटर। सात का वैल्यू सत्तर सेंटीमीटर, तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्तों, सात।
सॉरी एक का वैल्यू कितना आ जाएगा दस, क्योंकि सत्तर बटा सात करेंगे तो कितना आ जाएगा दस। तो पूछा जा रहा है छोटे टुकड़े की लंबाई, तो छोटा टुकड़ा क्या है दो है, तो अनुपात हम क्या करेंगे दो का वैल्यू, तो दो का वैल्यू करेंगे तो दो इंटू कितने हो जाएंगे दस, बराबर कितने आ जाएंगे बीस सेंटीमीटर। यही आपका क्या है सही आंसर। ये आपका रेशियो का ट्रिक है, बहुत ज़बरदस्त ट्रिक है दोस्तों, ये ट्रिक बहुत जगह काम आता है। तो ये थे आपके लिए आज के कुछ सेक्शन, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपको ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसे लगे नीचे कमेंट लिखकर आप हमें ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.